Hi friends, this is Avinash MBBS from SP medical college Bikaner. आज अपन क्विक डिस्कशन करेंगे datura poisoning के बारे में। एक छोटा सा डिस्कशन होगा आज। datura poisoning के बारे में बात करने से पहले अपन इसकी स्पीसीज देखते हैं। इसकी तीन स्पीसीज होती हैं, Datura alba, Datura nigra, Datura stramonium. Datura stramonium को अपन जेंसन वीड भी बोलते हैं और इसका फ्रूट है उसका नाम है थोर्न एप्पल। थोर्न एप्पल। अब पूछें datura plant के कौन कौन से पार्ट टॉक्सिक होते हैं, तो datura का पूरा प्लांट ही टॉक्सिक होता है, पूरा प्लांट ही टॉक्सिक होता है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो टॉक्सिक हैं वो इसके सीड हैं और इसकी रूट है जो सबसे ज़्यादा टॉक्सिक है। इसके दूसरे नाम के बारे में बात करें, अदर नेम्स जो हैं, इसको रेलवे पॉइजनिंग पॉइजन के नाम से भी जाना जाता है और रोड साइड पॉइजन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये रेलवे स्टेशन पे रोड साइड पे लोगों को इंटॉक्सिकेट करने के लिए यूज किया जाता है कई बार। अब datura poisoning के एक्टिव प्रिंसिपल जो हैं, जो इसके एक्टिव पार्ट होंगे, जो बॉडी में इफेक्ट देंगे, वो कौन-कौन से हैं, तो इसके एक्टिव प्रिंसिपल होंगे हायोसिन या स्कोपोलामिन और एट्रोपिन। हायोसिन और एट्रोपिन इसके दो एक्टिव प्रिंसिपल हैं और ये दोनों ही क्या करेंगे, एंटी कोलिनर्जिक एक्शन होगा इनका, एंटी कोलिनर्जिक एक्शन होगा जो एसिटिल कोलिन एस्ट्रेज एंजाइम को इनहिबिट करेंगे। तो ये एंजाइम जो भी बॉडी में काम करेगा इसके काम को इनहिबिट कर देंगे, ठीक है। अब फेटल डोज की बात करें तो इसकी फेटल डोज होती है इसके हंड्रेड सीड्स, हंड्रेड सीड्स। और सीड ऑफ datura होते हैं वो कैसे दिखते हैं, चिल्ली सीड्स की तरह दिखते हैं, चिल्ली सीड्स की तरह, ठीक है, एकदम सेम सेम से होते हैं चिल्ली सीड और datura के सीड। अब साइन और सिम्टम की बात करें तो इसके साइन और सिम्टम होंगे एंटीकोलिनर्जिक एक्शन इन दोनों की है, एक्टिव जो प्रिंसिपल है, तो एंटीकोलिनर्जिक एक्शन की वजह से सारे साइन और सिम्टम आएंगे। तो इसके लिए न्यूमोनिक है एट डीज। एट डीज में सबसे पहला है ड्राई माउथ, क्योंकि लेक्राइमेशन और सेलाइवेशन सारी चीज़ें कम हो जाएंगी, जो भी बॉडी में सारी सिक्रीशंस हैं वो कम हो जाएंगे, तो सेलाइवेशन कम होने की वजह से ड्राई माउथ हो जाएगा, ड्राई स्किन हो जाएगी, ठीक है, स्वीटिंग कम हो जाएगी, डिसआर्थरिया स्लरिंग ऑफ स्पीच हो जाएगी, डिस्फेजिया क्योंकि सलाइवा नहीं बन रहा, ठीक है, डायलेटेशन ऑफ प्यूपिल, मिड्रियासिस हो जाएगा, गेट इसमें डिलीरियम और गेट मिलेंगे, ठीक है, तो डिलीरियम मिलेगा इसमें मटरिंग डिलीरियम, गेट मिलेगा इसमें ड्रंकन गेट, और फाइनली अगर ज़्यादा डोज अपन ले ली है तो डेथ भी हो सकती है, ठीक है। अब इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो इसका ट्रीटमेंट होगा फाइजोस्टिग्मिन, जो एसिटिल कोलिन एस्ट्रेज एंजाइम को एक्टिव करेगा, ठीक है। और इसकी पोस्टमार्टम फाइंडिंग के बारे में बात करें तो डेथ्यूरा सीड जो हैं वो रजिस्ट करेंगे प्यूट्रिफिकेशन को, ठीक है। पूरी बॉडी का प्यूट्रिफिकेशन हो जाएगा लेकिन डेथ्यूरा सीड का प्यूट्रिफिकेशन नहीं होगा, ठीक है। आगे ये कंप्लीट नोट्स इस टॉपिक के। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी आपको क्वेरी हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे डीएम कर सकते हैं। इस टॉपिक के नोट्स, बाकी सारे चैनल के notes Anurag Saini MBBS Telegram channel पर आपको मिल जाएंगे। Thank you.